Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट lecture video लेकर आ गया दोस्तों, और ऐसा lecture video लेकर आया हूं जिसका आप लोग को बहुत दिनों से इंतजार था। जी हां दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं Geography सब्जेक्ट का। आप लोग जो कंटिन्यूअसली कमेंट करते कि सर आपने हिस्ट्री तो स्टार्ट कर दिया लेकिन Geography भी जल्दी स्टार्ट करो, तो आपकी जो आज मुराद है, जो डिमांड है, वो आज पूरी कर दी हमने। तो आज पहला लेक्चर आप लोग के लिए हम लेकर आ गए जिसमें हम पढ़ेंगे 10th standard Geography के लिए यहाँ पे पहला चैप्टर जिसका नाम है Fields Visit, और आज इसका हम पहला लेक्चर यानी लेक्चर नंबर 1 पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों आपको एक चीज सबसे पहले मैं क्लियर करना चाहूंगा कि ये जो चैप्टर है Fields Visit, मतलब अगर मैं बात करूं कि आपके स्कूल हो या फिर कोई अदर जो ऑफलाइन जो पढ़ाते होंगे, ये इनके अगर मैं बात करूं एक नॉर्मल तरीके से, मेरे अंदाजे से मैं अगर मैं बोलूं तो ये बहुत सारे लोग ये चैप्टर को स्किप कर देते हैं। क्यों स्किप करते हैं? क्योंकि ये चैप्टर पढ़ाने लायक नहीं है। यानी कि सिंपल तरीके से बात करूं, ये चैप्टर के अंदर आप अगर अपना बुक को ओपन करके देखोगे Maharashtra Board के सिलेबस का, तो पूरा का पूरा कॉन्वर्सेशन है कि यहाँ पे एक लड़का रहता है, वो अपने स्कूल्स के साथ जाके कहीं पे तो जाता है, यानी कि फील्ड विजिट जिसको हम लोग बोलते हैं। चैप्टर का नाम क्या है? Fields Visit, यानी फील्ड विजिट करने जाता है फ्रॉम औरंगाबाद, औरंगाबाद नहीं, क्या नाम है उसका, हाँ यस, उस्मानाबाद, सॉरी माफ करना मैं भूल गया था। तो उस्मानाबाद से लेके वो अलीबाग यहाँ पे घूमने के लिए जाता है। घूमने यानी कि स्कूल की तरफ से हम जाते हैं ना फील्ड विजिट करने के लिए, तो उसके बारे में पूरा कॉन्वर्सेशन है। तो यहाँ पे मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आप लोग को ये जो चीज जो बाकी लोग स्किप कर देते हैं उसको मैं अपने तरीके से पढ़ाने की कोशिश करता हूं। उम्मीद करता हूं कि ये जो कॉन्वर्सेशन चीज है मैं ऐसे ही पढ़ाऊंगा, कॉन्वर्सेशन टाइप में ही पढ़ाऊंगा, ताकि आपको इनके बीच का जो कॉन्वर्सेशन हो रहा था वो आपको अच्छे से समझ में आए, ठीक है। बट अपना थोड़ा सा मैं तड़का मार के बताऊंगा, तो प्लीज थोड़ा सा अपना टेक्स्ट बुक वगैरह भी साथ में ओपन करके बैठना और हमारा जो हम जो बता रहे हैं उसको भी ध्यान से देखना, अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो काफी बड़ा चीज है, 2 से 3 पार्ट में हम लोग कर लेंगे, कोई बात नहीं, ठीक है। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है, एंड तक देख लेना, आपको हर चीज क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और साथ ही में जो बाकी के जो सब्जेक्ट्स हैं, यानी हिस्ट्री है, साइंस है, मैथ्स है, वो हमने प्लेलिस्ट में डाल के रखा हुआ है, अपडेट करके रखा हुआ है, तो प्लीज जाइए चेक कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए बहुत सारे बहुत सारे मतलब इनफ वीडियोस ऑलरेडी अवेलेबल है, हमने हर चीज ऑलरेडी रिकॉर्ड करके अपलोड करके रखा हुआ है। प्लीज जाइए चेक कर लीजिए और आपको हर चीज मिल जाएगा, ठीक है। साथ ही में जो सेकंड चैनल है उसको भी चेक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो जरूर कर लेना, और अगर आपने हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया होगा तो जरूर कर लेना, क्योंकि आप लोगों को कुछ भी अगर बातें करनी होती है, चैट करनी होती है, तो आप हमें वहां पर डायरेक्टली मैसेज कर सकते हो, ठीक है। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जरूर से फॉलो कर लेना। चलिए शुरुआत करते हैं। तो Fields Visit इस चैप्टर में सबसे पहले अगर मैं बताऊं क्या होता है कि राहुल नाम का एक लड़का रहता है, आप मुझे ही कंसीडर कर सकते हो, ठीक है। तो Rahul is going for a field visit from its school, जो स्कूल की तरफ से लेके जाते हैं हर एक बच्चे को यहाँ पे कहीं पे भी कोई, जैसे कि मैं जब छोटा था तो हमें थर्मल पावर प्लांट जो होता है, ठीक है ना, दहानू में एक थर्मल पावर प्लांट है, मैं जगह का नाम भी बता देता हूँ, तो वहां पे हमें फील्ड विजिट के लिए लेके गया था ताकि हमें बता सके कि थर्मल पावर प्लांट यानी कोयले से चलता है और इलेक्ट्रिसिटी कैसे प्रोड्यूस होता है, ये हमें प्रोसेस बता सके, और बहुत अच्छे से हमने समझा भी था। तो उसी प्रकार यहाँ पे राहुल को एक फील्ड विजिट के लिए लेके जाया जा रहा था। राहुल को मतलब उसके जितने भी क्लासमेट्स थे और उसके साथ में टीचर्स भी जा रहे थे। कहां से? नलदुर्ग, ठीक है ना, नलदुर्ग करके एक जगह है उस्मानाबाद से, क्योंकि शायद आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो उस्मानाबाद से बिलोंग करते होंगे। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कहां से जा रहा था वो, नलदुर्ग, ओस्मानाबाद, ठीक है, ओस्मानाबाद, यहाँ पे मैंने लिख दिया ओस्मानाबाद डिस्ट्रिक्ट का नाम है। तो उसमें नलदुर्ग जो जगह है वहां से स्कूल की तरफ से जा रहे थे और कहां जा रहे थे, अलीबाग जा रहे थे, जो कि रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में है। तो नलदुर्ग से कहां जा रहे थे, अलीबाग, ठीक है, ये भी मैंने बता दिया, अलीबाग जो कि आता है किसमें, रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में आता है। तो यहाँ पे वो लोग एक Fields Visit करने के लिए जा रहे थे और वो भी किसके साथ, स्कूल के जितने भी टीचर्स थे एंड जो स्टूडेंट्स थे सबके साथ, और किसमें जा रहे थे, बस में जा रहे थे, ऐसा उन्होंने बोला। एंड तो टीचर ने एक यहाँ पे नॉर्मली बोल दिया कि आप लोग जो है अच्छे से रेडी रहो, अपना बैकपैक वगैरह जो भी करके रखो, हम लोग जाएंगे एंड एंजॉय करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला जो डे शुरू होता है, डे वन, ठीक है ना, उसको आपको मैं थोड़ा सा ऐसा बारी बारी से बताता हूँ ताकि आप लोग भी एक्सपीरियंस साथ में कर सको कि एक्जैक्टली क्या हुआ रहेगा। तो पहला दिन की बात आज करेंगे, फिर जो दूसरे दिन की बात होगी वो किसी और लेक्चर में करेंगे। तो फर्स्ट डे में शुरुआत हुई दिन की छह बजे, ठीक है ना, सिक्स बजे, छह बजे की शुरुआत हुई। तो छह बजे की जब शुरुआत हुई तो नॉर्मली टीचर ने कहा कि आप जितने भी स्टूडेंट हैं नलदुर्ग से यहाँ पे आ, क्या करो, बस में बैठ जाओ। और बस में से वो लोग जब निकले तो उन्होंने एक इंस्ट्रक्शन दिया था, टीचर्स ने बच्चों को बोला था कि आप लोग जो है अपने खिड़की के आसपास जरूर से चेक करते रहना कि आप लोग को क्या क्या नजर आ रहा है और उसके बारे में अपने एक नोटबुक में मेंटेन करना। देखो हम लोग टीचर्स लोग बोलते हैं ना कि हमेशा हमको क्या करना चाहिए, ऑब्जर्व करना चाहिए। मैं भी आपको यही चीज बोलता हूँ कि कहीं पर भी आप जाते भी हो ना तो ऑब्जर्व करो, ऑब्जर्व करो कि यार क्या क्या चीजें हैं। रोड के साइड में अगर एक बिल्डिंग है तो वो कैसी है, नॉर्मल बिल्डिंग है तो it's okay, लेकिन अलग बिल्डिंग है तो पूछो कि यार कौन सी बिल्डिंग है, क्या खासियत है, कुछ नया पेड़ दिख रहा है, कुछ नया तरीके का कुछ भी दिख रहा है तो पूछो और अपने इसमें नोटबुक में नोट डाउन भी करते रहो। तो यहाँ पे उन्होंने बोला कि आ, हम लोग जो है निकल चुके हैं और हम क्या करेंगे, यहाँ पे ब्रेकफास्ट करेंगे सोलापुर में, ठीक है ना। रास्ते में जब सोलापुर आएगा तो वहां पे रुकेंगे और ब्रेकफास्ट करेंगे और आप लोग जितने भी ऑब्जर्वेशन यहाँ पे रुकते हैं उसको क्या करो, ऑब्जर्व करते जाओ और देखते जाओ। बाद में आ, जो राहुल बोला यस मैम, ठीक है ना, यस मैम, और हम लोग ने हम लोग मतलब ऐसे आगे चलते गए, ठीक है, ऐसा उन्होंने कहा। देखो थोड़ा सा बोरिंग भी होगा आप लोगों को क्योंकि देखो कन्वर्सेशन है जो कि मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, और थोड़ा सा अलग चैप्टर है, इसमें कोई थियोरेटिकल एक्सप्लेनेशन नहीं है कि कोई टॉपिक लिख दो और आपको एक्सप्लेन करूँ, जो भी कॉन्वर्सेशन रहेगा वही मैं बता सकता हूं, ठीक है। तो प्लीज थोड़ा सा पेशेंस बना के रखो, आगे के चैप्टर्स और ज्यादा मजेदार होंगे तो और अच्छे से जाएंगे, ठीक है। लेकिन पहला चैप्टर है, स्किप भी नहीं कर सकता, बाकी लोग के जैसा स्किप नहीं करना चाहता, आपको एजुकेशन देना चाहता हूं, that's why ये चीज बना रहा हूं। फिर फिर यहाँ पे जो एक और यहाँ पे स्टूडेंट है साक्षी नाम की, ठीक है, तो उन्होंने बोला कि यार हमने यहाँ पे बहुत सारी चीजें देखी, जैसे कि यहाँ पे देखा उन्होंने टी स्टॉल यानी चाय बेचने वाले होते हैं, फिर ढाबास होता है, पेट्रोल पंप्स होते हैं, ऐसा बहुत सारे अलग अलग दुकानें होती है, वहां पे देखा। तो टीचर ने बोला यस बराबर आप ऑब्जर्व कर रहे हो, मतलब आप सही देख रहे हो, आपको समझ में आ रहा है कि क्या है। फिर टीचर ने बोला आ, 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 मीना एक स्टूडेंट थी, उसने पूछा मैडम क्या हम लोग एक स्लोप की तरफ जा रहे हैं, यानी कि ढलान में जा रहे हैं, क्योंकि आपको पता है कि ये जो इलाका है और खासकर अलीबाग के लिए जाने का जो रास्ता है वो थोड़ा सा स्लोपिंग है, यानी कि पहाड़ों के बीच में से गया, वो वेस्टर्न घाट्स है ना पूरा वहां पे, तो ये पूरा पहाड़ों के बीच में से गया है। फिर टीचर ने बोला करेक्ट, यस, उसने बोला कि सही है कि हम जो है southern part of Balaghat range, एक रेंज है पहाड़ी इलाका बालाघाट रेंज करके है, ठीक है। तो बालाघाट रेंज से हम लोग क्या कर रहे हैं, हमारी जो बस है वो पहाड़ से नीचे उतर रही है। आप आपने अगर ट्रैवलिंग किया है तो आप समझ पा रहे हो जो कि मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि कुछ रास्ते जो होते हैं पहाड़ में से बनाए रहते हैं, तो कभी कभी चढ़ाई भी होती है, यानी कि चढ़ाई मतलब ऐसा नहीं कि सीधा स्ट्रेट, थोड़ा सा चढ़ाई होती है जिसमें आपको बस को या फिर कोई गाड़ी को ज्यादा प्रेशर लगाना पड़ता है, और एक ढलान भी होता है जिसमें थोड़ा सा मतलब कम भी एक्सेलेटर दबाया तो भी गाड़ी धीरे धीरे चल जाती है, तो स्लोपिंग पे तो महसूस हो जाता है, ठीक है ना। और ये किसका एक पार्ट है, सह्याद्री रेंज। आपको पता है हम सह्याद्री के रेंज के आसपास बिलोंग करते हैं, तो सह्याद्री रेंज है वहां पे, ऐसा टीचर ने बताया। तो सूरज ने पूछा यहाँ पे, मैडम ये जो रूरल एरिया यहाँ पे हम लोग ना हाउसेस को देख रहे हैं, यहाँ पे बहुत सारे अलग अलग हाउसेस को देख रहे हैं, और जो ये हाउसेस के जो वॉल है यानी कि जो दीवारें हैं वो क्ले के बने, मिट्टी के बने हुए, ऐसा उन्होंने बोला, ठीक है। तो उन्होंने पूछा कि यार क्ले के बने और कुछ ऐसे हैं जो मिट्टी के बने, मड के बने, और कुछ ऐसे हैं जो है वो लकड़ी के बने हुए, छत भी लकड़ी के बने हुए। तो ऐसा उसने ऑब्जर्व किया। किसने यहाँ पे, सूरज ने ऑब्जर्व किया। फिर रेणुका ने बोला, दूसरी कोई स्टूडेंट होगी वहां पे, क्योंकि there are so many students, पूरी स्कूल गई हुई थी, पूरी क्लास गई हुई थी। तो फिर यहाँ पे रेणुका ने पूछा कि ये एरिया में हमने देखा कि सूखे सूखे घास है, क्योंकि मैडम ने स्टार्टिंग में ही बोल दिया था ना कि आप लोग को ऑब्जर्व करना है, अलग अलग चीजों को ऑब्जर्व करना है। तो हर एक जो स्टूडेंट था वो अपना अपना क्या बता रहा था, ऑब्जर्वेशन बता रहा था। समझ में आ रहा है कि अलग अलग लोग बता रहे थे। तो हम किसकी बात करते हैं यहाँ पे, यहाँ पे हम बात करें रेणुका। तो उसने बोला कि हमने यहाँ पे सूखे सूखे घास देखे, हमने देखा कि बड़े बड़े ट्रीज है जिसके पत्ते लंबे लंबे हैं, शेड आ रहा है उसके वजह से, यानी कि छाव बोलते हैं ना हम लोग, ठीक है ना, सावली आ रहा है उसके वजह से छाव आ रहा है। तो ये सब चीज उन्होंने बताया, ठीक है। फिर टीचर ने बोला वेरी गुड ऑब्जर्वेशन, यानी कि जो स्टूडेंट ने जब टीचर को बोला ये सब चीजें, तो उसने बोला टीचर ने वेरी गुड ऑब्जर्वेशन, जैसे कोई टीचर तारीफ कर रहा है कि यस आपने बहुत अच्छा ऑब्जर्व किया। किसको बोला, सूरज को भी बोला और रेणुका को भी बोला। और ये जो सेटलमेंट्स है, यानी कि जो इस तरीके के जो घर बनते हैं ना लाइन में मिट्टी के, इसको हम लोग बोलते हैं लीनियर सेटलमेंट्स, ठीक है। देखो मैं हर चीज लिखाऊंगा नहीं, बहुत सिंपल सा चैप्टर है, इसमें ज्यादा कुछ है भी नहीं, क्वेश्चंस भी एक ही क्वेश्चन पूछता है, Fields Visit के बारे में खुद से ही लिखो, ठीक है, बहुत सिंपल है। लेकिन फिर भी आप लोग को जस्ट फॉर एंटरटेनमेंट पर्पज आप बोल सकते हो, या फिर आप थोड़ा सा नॉलेज की थोड़ा भी थोड़ा भी समझ में आ जाएगा तो आप लोग ले लो, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ले लोगे, टेंथ है, कुछ भी चीज इग्नोर नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये चीज को क्या बोलते हैं, लीनियर सेटलमेंट बोलते हैं। और ये जो हाउसेस होते हैं ना, ये जो है ना मड के, यानी कि मिट्टी जो होते हैं ना, मिट्टी के बने हुए या फिर लकड़ी के बने हुए हाउसेस जो होते हैं ना, ये जो होते हैं ना बहुत ही ज्यादा यहाँ पे पुराने जमाने से जो है वो चले आ रहे हैं, ऐसा उन्होंने बोला था, ठीक है। और ये ट्रेडिशनल हाउसेस है, यानी कि ट्रेडिशनल मतलब क्या बोलते हैं, हमारे परंपरा में है, क्योंकि पहले से ही हम लोग थोड़े ना बिल्डिंग में रहते हैं, हम लोग भी पहले के जमाने में खपड़े का घर, मिट्टी का घर, लकड़े का घर ऐसे ही बना के रहते थे ना, तो वो चीज अभी भी है वहां कहीं ना कहीं। तो ऐसा जब लोगों ने ऑब्जर्व किया, यानी स्टूडेंट्स ने जब ऑब्जर्व किया और टीचर को बताया, तो टीचर ने एक्सप्लेनेशन दिया कि हाँ ये ट्रेडिशनल हाउसेस है और अलग अलग तरीके से बनाया हुआ है, और यहाँ पे आसपास वेजिटेशन भी किया जाता है, एग्रीकल्चर भी किया जाता है, ऐसा उन्होंने बोला। एंड कुछ ही समय के बाद वो लोग कहां पहुंच गए, सोलापुर पहुंच गए। तो मैंने स्टार्ट में बताया था सोलापुर पहुंच के वो लोग क्या करेंगे, नाश्ता करेंगे, यानी ब्रेकफास्ट करेंगे। फिर क्या हुआ, टीचर ने बोला कि हम लोग अभी सोलापुर पहुंच गए हैं और ये जो एरिया है, ठीक है ना, इसका जो पॉपुलेशन डेंसिटी है बहुत क्या है, हाई है, यानी कि इसमें बहुत ज्यादा लोग रहते हैं। जैसे कि बहुत सारे एरिया, जैसे मुंबई की बात करो तो मुंबई क्या है, पॉपुलेशन डेंसिटी हाई है, क्योंकि बहुत ज्यादा लोग रहते हैं, अलग अलग जगह से लोग आते हैं काम करने के लिए, बिजनेस करने के लिए, कोई बॉलीवुड में काम करने के लिए, ऐसे बहुत सारी चीजें आपने देखना देखा होगा, ठीक है। और यहाँ पे आप जब देखोगे तो पॉपुलेशन जब ज्यादा होगा तो लोग भी ज्यादा होंगे, तो लाइफ भी अच्छी होगी। तो यहाँ पे मल्टी स्टोरी हाउसेज भी है, यानी कि बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे घर भी है, बिल्डिंग्स भी है। यहाँ पे आपको देखने मिलेगा सीमेंटेड घर, यानी कि जो आपने पहले रास्ते में मिट्टी के घर देखे, लकड़ी के घर देखे, यहां पे आपको क्या देखने मिल रहा है, सीमेंट का, सैंड का, ये सब मिलाया हुआ जो है वो घर देखने मिल रहा है। और इसमें ज्यादातर जो कंस्ट्रक्शन के लिए, जो बिल्डिंग्स बनाने के लिए जो सामान यूज होता है वो क्या होता है, ईटा होता है, ब्रिक्स बोलते हैं ना, ईट, ठीक है ना, तो ईट होता है। फिर ऐसे बहुत सारे शॉपिंग मॉल्स हैं यहाँ पे, बड़े-बड़े रेस्टोरेंट्स हैं जो अलग-अलग साइड में रोड के बाजू-बाजू में है, अगर आप देखोगे तो आपको दिख जाएगा। ऐसा टीचर ने अपने बच्चों को, जो स्टूडेंट्स थे उनको कहा, ठीक है ना। तो स्टूडेंट्स ने बहुत सारी चीजें ऑब्जर्व किया, उन्होंने नोटबुक में नोट डाउन भी किया एंड बहुत सारी चीजें जब हुई, ठीक है ना, तो बाद में ये उन्होंने नाश्ता वगैरह कर लिया, ठीक है, नाश्ता वगैरह होने के बाद फिर से चलेंगे, बस में बैठ गए एंड नाश्ता वगैरह करने के बाद वो लोग फिर से चल दिए। तो सोलापुर से आगे जो है वो बस निकलने लगी, धीरे धीरे बस जो है वो सोलापुर से भी आगे निकलने लगी। तो टीचर ने बोला कि now we are crossing the Solapur, यानी हम जो है सोलापुर को क्रॉस कर चुके हैं और आप जो है आसपास के यहाँ पे देखोगे तो कल्टीवेशन नजर आएगा। What do you mean by cultivation, यानी कि खेती बाड़ी, एक तरीके से अलग अलग क्रॉप्स का कल्टीवेशन किया जा रहा है यहाँ पे, आप देख पाओगे यहाँ पे, ठीक है ना। तो चिल्ड्रन ने क्या किया, बच्चों ने क्या किया, उधर के चीजों को ऑब्जर्व करना जो है वो शुरू कर दिया। फिर एक सावित्री करके एक स्टूडेंट थे, उन्होंने क्या बोला कि मैम ये जो फील्ड है ना, ये यहाँ पे ज्यादा हरियाली दिख रही है मुझे, यानी कि जो हमने पहले देखा जब हम कहां से निकले, नाल दूर से जब निकले, ठीक है ना, नल दूर से जब निकले तो हमने देखा था कि वहां पे ज्यादा हरियाली नहीं थी, लेकिन यहां पे हम रोड के आसपास जब देख रहे हैं तो हमें ज्यादा हरियाली नजर आ रहा है। ऐसा किसने कहा, सावित्री ने कहा, क्योंकि यहां पे क्या है, श्रब्स यानी छोटी छोटी झाड़ियां जो होती है, छोटे छोटे पेड़ जो होते हैं, श्रब्स जिसको हम लोग बोलते हैं, वो यहाँ पे ज्यादा प्रेजेंट है। और यहाँ पे शुगर केन यानी कि जो गन्ने का जो खेती होता है ना, ठीक है ना, शुगर केन, वो यहाँ पे ज्यादा देखने मिल रहा है। तो यहाँ पे एक चीज इसको देख के पता चला, उन्होंने बोला कि एक चीज इसको देख के क्या पता चला कि यहाँ पे सबसे ज्यादा खेती किसकी होती है, शुगर केन की होती है, करेक्ट है, ऐसा उन्होंने बोला। समझ में आया, यहां तक समझ में आया। नेक्स्ट अगर बात करें तो टीचर ने बोला यस यू आर राइट, आप करेक्ट हो एकदम, कि आपने बहुत अच्छा ऑब्जर्वेशन किया कि यहां पे ग्रीनरी थोड़ा ज्यादा है और यहां पे जो सबसे ज्यादा जो खेती करने वाले जो क्रॉप्स है वो क्या है, यहां पे शुगर केन है, ऐसा उन्होंने बोला। और साथ ही में उन्होंने बोला कि एक चीज हमने देखा था कि जैसे ही हमने नालग दुर्ग जो था, जो उनका मेन स्कूल जहां पे था, वहां से जब निकले थे तो वहां पे उन्होंने देखा था कि मूंग का, उड़द का, पल्स का, ये सब चीज जो है वहां से हम लोग को देखने मिला था। यानी कि जो यहां से वो लोग आ रहे थे, जहां से वो लोग आ रहे थे वहां पे सबसे ज्यादा क्या उगाया जाता था, दाल वगैरह जो होते हैं ना, उड़द दाल, मूंग दाल, ये सब चीज उगाया जा रहा था। लेकिन यहां पे आप जब देख रहे हो तो यहां पे क्या उगाया जा रहा है, शुगर केन को ज्यादा उगाया जा रहा है। तो इससे एक चीज और क्लियर क्या हुआ, एक चीज और क्लियर क्या हुआ, यानी कि हर जगह अलग अलग टाइप्स के क्रॉप को उगाते हैं। यानी कि आप अगर, मैं तो ये छोटा सा बात कर रहा हूं ना, नल दूर से अलीबाग बहुत ज्यादा दूरी नहीं है, लेकिन आप पूरे इंडिया में सोचोगे तो यार अलग अलग स्टेट में, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में भी अलग अलग टाइप के क्रॉप्स को उगाते रहेंगे। ये मैं आप लोग के लिए बोल रहा हूं। समझ में आया, इससे कुछ चीजें सीखने मिली। तो यही कॉन्वर्सेशन जो हो रहा है ना, इससे बहुत सारी चीजें हम सीखेंगे। दैट्स वाई मैं चैप्टर पढ़ा रहा हूं, नहीं तो मैं अभी स्किप कर दिया होता चैप्टर, लेकिन जानबूझ के एफर्ट्स ले रहा हूं, कंटिन्यूअसली आपके लिए बोल रहा हूं दोस्तों, ताकि आपको मैं हर एक पॉइंट बता सकूं और इससे आपको कुछ समझ में आ जाए और कुछ चीजें सीखने मिल जाए। क्लियर है, समझ में आ रहा है दोस्तों? बने रहो हमारे साथ, बहुत सारी चीजें हम लोग और डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यहां पे सावित्री ने एक और चीज यहां पे बोला, ठीक है, और एक और चीज जो यहां पे मैं आपको बताया कि शुगर केन क्यों है, यहां पे टीचर ने जवाब दिया था कि शुगर केन यहां पे क्यों है, क्योंकि यहां पे इरिगेशन फैसिलिटी बहुत अच्छी है। इरिगेशन यानी पानी की सप्लाई की जो सिस्टम है वो बहुत अच्छी है, पानी बहुत अच्छे से पहुंचता है। और ऑब्वियसली सबको पता है कि शुगर केन को पानी अच्छी जगह अच्छी चाहिए रहती है, इसके लिए यहाँ पे बहुत अच्छे से शुगर केन उगता है। फिर सावित्री ने पूछा यस मैम, आप बहुत अच्छा बोले, ऐसा सावित्री ने बोला। फिर उन्होंने बोला कि जैसे हमने एक कैनाल, कैनाल क्या होता है, छोटी सी नदी जैसी होती है, पतली सी, ठीक है ना, जिसमें पानी बहता है, ठीक है ना, जो मैनमेड होता है कैनाल। तो कैनाल जैसे क्रॉस किया तो यहाँ पे उसको ना एक बहुत बड़ा लार्ज रिजर्वायर, यानी पानी का जमा हुआ एक लेक जैसा रिजर्वायर जो होता है वो देखने मिला यहाँ पे। तो यहाँ पे उन्होंने पूछा सावित्री ने कि मैम ये कौन सा रिजर्वायर है, पूछते ना हम सवाल अपने पेरेंट्स से पूछते, तो यहाँ पे कौन है, टीचर है, तो टीचर से ही बच्चे सवाल पूछेंगे। तो टीचर से उन्होंने पूछा कि यार मैम ये जो रिजर्वायर मुझे दिख रहा है ये क्या है, कौन सा है। तो मैम ने यहाँ पे क्या रिप्लाई किया, तो जो इन वो टाइम पे वो कहां पे पहुंचे थे, यानी बस कहां तक चल रही थी, इंद्रपुर, इंदापुर जो था इसके बीच में, नालदूर से अलीबाग के बीच में आता है एक रास्ता इंदापुर। तो इंदापुर में जो टीचर ने पूछा बस ड्राइवर को, यहां पे आप क्या करो, थोड़ा सा रोक लो, क्योंकि बच्चों को पसंद आ रहा था वो जगह, देखना चाहते थे। तो मैम ने बस जो ड्राइवर थे उनको रिक्वेस्ट किया और बोला कि आप थोड़ा सा यहाँ पे क्या कर जाओ, रुक जाओ, ताकि हमारे जो बच्चे हैं वो थोड़ा सा आसपास का नजारा जो है वो देख सके, ठीक है ना। तो यहाँ पे सब बच्चे लाइन में से उतर गए और देखना शुरू किया। तो यहाँ पे टीचर ने बोला कि आप लोग अपने मैप्स को देखो, और टीचर ने यहाँ पे यानी कि स्कूल की तरफ से मैप्स भी उनको दे दिया गया था कि वो मैप्स देख के आइडेंटिफाई भी कर सके। जैसे हम कहीं पे जाते हैं घूमने के लिए, जैसे हम लोग कहीं ट्रैकिंग करने जाते हैं या फिर कहीं बाहर जाते हैं, तो हम लोग साथ में एक नक्शा रखते हैं कि हमें पता चल जाए यहाँ पे है। मूवीज में भी आपने देखा होगा। तो सेम इसी प्रकार टीचर्स ने बोला कि आप अपने अपने मैप्स में देखो और ऑब्जर्व करो। क्या ऑब्जर्व करो कि ये जो बैक वाटर है ये किसका है, उज्जैनी डैम का है। यानी कि जो पानी आप देख रहे हो, ये जो रिजर्वायर बह के आ रहा है, जो पानी बह के आ रहा है, वो कौन से डैम का है, उज्जैनी, ठीक है ना। तो उज्जैनी डैम का ये क्या है, एक तरीके से पानी है, और ये कौन सी नदी में बनाया गया है, भीमा नदी में। तो ये इंपॉर्टेंट है, मैं लिख देता हूं। तो जैसे मैंने बोला ये कौन सा है, उज्जैनी, उज्जैनी डैम, और कौन से रिवर में बना हुआ है, भीमा रिवर। आपको पता है ना भीम, तो भीमा रिवर पे बनाया गया है ये पर्टिकुलर डैम, ठीक है। तो ऐसा उन्होंने बोला कि ये जो आप देख रहे हो, ये जो आप ऑब्जर्व कर रहे हैं, वो डैम, वो जो पानी कहां से आ रहा है, ये उजनी डैम से आ रहा है, जो कि भीमन रिवर जो है उसके ऊपर बनाया गया, नदी के ऊपर ही डैम बनता है। तो ऐसा टीचर ने बोला, करेक्ट बताया उन्होंने। और ये जो डैम का जो पानी है, ये जो डैम स्पेशली बनाया गया वो किसके लिए बनाया गया, ऐसा टीचर ने बोला, ड्रिंकिंग वाटर को सप्लाई करने के लिए, क्योंकि गांव में पानी का पहुंचाना जरूरी है, और साथ में इरिगेशन फैसिलिटीज, यानी कि जो खेती करने के लिए जो पानी चाहिए होता है, तो इरिगेशन फैसिलिटीज के लिए भी ये जो पर्टिकुलर क्या है पानी है, इसकी जरूरत पड़ती है, इसके लिए ये डैम जो है बनाया गया, जो कि बहुत ज्यादा हेल्प हुआ। तो बच्चे ने क्या किया, ये सब जानकारी लिखने के बाद उन्होंने फटाफट अपने नोटबुक में नोट डाउन कर लिया, जो भी टीचर ने जानकारी दी तो उन्होंने अपने नोटबुक में नोट डाउन कर लिया। और उसके बाद उन्होंने कुछ पिक्चर्स भी क्लिक किए, ऑब्वियसली स्मार्टफोन होगा उनके पास या फिर कुछ कैमरा होगा, तो उन्होंने क्या किया, कुछ पिक्चर्स क्लिक कर दी, वो डैम का वो पानी कैसे आ रहा है उसका पिक्चर जो है वो क्लिक किया, एंड आसपास के जो जगह थे उनका भी थोड़ा बहुत पिक्चर किया, और फिर से वो बस में आके बैठ गए, और फिर से बस जो जर्नी था उनका वो शुरू हो गया फिर से, यानी कि वो बस में आके बैठ के जाने लगे, आगे की तरफ बढ़ने लगे, क्योंकि उनका जर्नी बहुत बड़ा है अभी। अभी तो हम लोग जस्ट निकले हैं ना, अलीबाग पहुंचते पहुंचते तो दो दिन बीत जाएगा, ठीक है ना, मतलब बहुत सारी चीजें हो जाएगी इसके बीच में, ठीक है। ये आपको समझ में आया। फिर यहाँ पे पूजा, जब बस में वो लोग बैठ गए तो पूजा ने यहाँ पे पूछा कि मैम ये हम लोग को नजर आ रहा है कि एक प्लेन एरिया, यानी कि यहाँ जब बस कुछ जगह आगे चल रही होगी तो उसने जब आसपास ऑब्जर्व किया तो यहाँ पे बोला कि मैम ये जो है प्लेन एरिया, यानी कि एकदम प्लेन बोलते हैं ना, एकदम कुछ भी टेंशन ना ढलान है ना चढ़ाई है, तो प्लेन एरिया है, तो ऐसा उन्होंने बोला। तो टीचर ने बोला यस, हम लोग जो है अभी एक प्लेन रीजन के ऊपर चल रहे हैं, और ये किसका पार्ट है, डेक्कन प्लेट्यू का पार्ट है, ठीक है।
लिख देता हूं जो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। किसका पार्ट है ये? डेक्कन प्लेट्यू। आपको पता है ये पहाड़ी होती है डेक्कन, डेक्कन प्लेट्यू, तो उसका एक हिस्सा है, बट प्लेन है। कभी-कभी होता है कि चढ़ान भी होती है, ढलान भी होती है, लेकिन कभी-कभी प्लेन भी आ जाता है। आप गए होंगे अगर कहीं पे विजिट करने, कहीं पे घूमने, तो आपको आइडिया होगा। तो टीचर ने ऐसा बताया, ठीक है ना। तो जैसे जैसे हम लोग वेस्ट की तरफ जाएंगे, क्योंकि हमारी जो बस चल रही है अगर वो जैसे जैसे वेस्ट की तरफ हम जाएंगे तो हमें जो है यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग वेजिटेशन, यानी कि, अ, सब्जियों का खेती करना, वेजिटेशन हो गया, ये सब चीज हमें देखने मिलेगा, ऐसे बहुत सारी चीजें। एंड कुछ घंटों के बाद जर्नी जो उनका चल रहा था आराम से, वो कुछ घंटों के बाद जो लेफ्ट था, जो मेन रोड का जो लेफ्ट साइड था, उन्होंने यहाँ पे, अ, मे-, अ, मेंशन किया, यहाँ पे क्या बोला है कि, अ, यहाँ पे, अ, एक सिन्हागढ़, आपको पता है पुणे के आसपास ही आता है ये जगह, सिन्हागढ़, लिख देता हूं मैं यहाँ पे तो भी, ठीक है। तो यहाँ पे जो लेफ्ट साइड का जो रोड था, अगर मैं बात करूं यहाँ पे, तो, अ, क्या मैं बात करता कि हड़पसर, ठीक है ना, यहाँ पे जो मेन रोड है हड़पसर के नजदीक में यहाँ पे सिन्हागढ़ की तरफ उन्होंने रास्ता मोड़ लिया और यहाँ पे उन्होंने देखा कि बड़े-बड़े यहाँ पे क्या है, होटल्स है, ठीक है ना, यहाँ पे क्या है, स्मॉल होटल्स है, फुटहिल्स है, यहाँ पे देखने मिला और यहाँ पे बहुत अच्छा अच्छा स्पेस है, ठीक है, बहुत ही ज्यादा स्पेस भी है, ऐसा उन्होंने देखा यहाँ पे। और वहां पे वो लोग क्या कर गए, रुक गए, क्योंकि हम क्या मतलब वो जो स्टूडेंट्स थे वो क्या करना चाह रहे थे, या फिर जो पूरा स्टाफ था वो क्या करना चाह रहा था, लंच करना चाह रहा था, क्योंकि ब्रेकफास्ट उन्होंने कर लिया था, ठीक है ना, किया था ना ब्रेकफास्ट। सवाल पूछूं आपसे, किधर किया था ब्रेकफास्ट? इतना सब एक्सप्लेन किया अभी मैंने आपको, पूरा स्टोरी बता रहा हूं अच्छे से, एक एक कॉन्वर्सेशन बता रहा हूं। मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ कि ब्रेकफास्ट यानी नाश्ता कहां करने के लिए रुके थे, वो जगह का नाम बताओ, मैं बताऊंगा नहीं, ठीक है, जगह का नाम बताओ, क्लियर है? उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया। तो आगे बढ़ते हैं। तो जैसे मैंने बोला कि सिन्हागढ़ के आसपास हड़पसर जो था वहां पे वो लोग रुके और क्या करने लगे, लंच करने लगे। कि दोपहर हो गया था ना यार, लंच तो करेंगे ना, भूख तो सबको लगी होगी, हम भी जाते हैं कहीं घूमने के लिए। सोचो यार, इमेजिन करो आपका स्कूल भी ऐसा लेके जाएगा तो कितना मजा आएगा, सब बच्चे एंजॉय करेंगे, चीजें सीखने भी मिलेगी, ठीक है, काफी अच्छा लगता है, मजा आता है ये सब चीज में, ठीक है। तो वो लोग लंच करने के लिए वहां पे, अ, रुक गए और वहां पे लंच करने के बाद थोड़ा सा उन्होंने आराम भी किया, यानी रिलैक्स भी, क्योंकि देखो बस चला चला के ड्राइवर भी थक जाता है और जो बच्चे होते हैं वो भी बैठ बैठ के थक जाते हैं, टीचर्स भी थक जाते हैं, तो वो थोड़ा सा उन्होंने रेस्ट किया। फिर अगला कॉन्वर्सेशन यहाँ पे क्या हुआ है, नजमा, ठीक है, उन्होंने क्या बोला कि उन्होंने बोला कि हमने नोटिस किया कि जैसे हम लोग नलदुर्ग से निकले, यानी जो उनका मेन जो स्कूल था वहां से जब निकले वो लोग, तो यहां पे देखा कि जैसे कि बहुत सारे पेड़ होते हैं, जुजुबी करके, जिसको हम लोग बोर का पेड़ बोलते हैं ना, बोर, बोर आप खाते हो ना, बैर बोलते हैं हिंदी में, मराठी में बोर म्हणतात, बोर, ठीक है ना, तो बोर हो गया। फिर उसके बाद अगर हम बात करें बबूल का पेड़ हो गया, तो ऐसा उन्होंने बहुत सारे पेड़ मेंशन किए थे, यानी कि जब वो लोग निकल रहे थे तो रोड के आसपास ऐसे टाइप के पेड़, बोर के पेड़, बबूल के पेड़ वो लोग को देखने मिले थे, लेकिन यहां पे आपको देखने मिल रहे हैं बहुत ही अलग-अलग पेड़, तो ऐसा उन्होंने मेंशन किया, ठीक है ना। अ, यहाँ पे वो उन्होंने बोला कि यहाँ पे तो बहुत अलग पेड़ है, यानी कि पहले जब हमने देखा तो बबूल के पेड़ थे, पहले हमने देखा, अ, यहाँ पे अलग-अलग टाइप के पेड़ थे, लेकिन यहाँ पे तो कुछ अलग ही है, डिफरेंट ही है, तो ऐसा उन्होंने बोला। तो टीचर ने रिप्लाई में क्या कहा कि गुड, हमने जैसे ही क्रॉस किया नलदुर्ग तो हमने यार सेमी एरिड थ्रोनी रीजन, ठीक है, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है ज्योग्राफी में पढ़ना, सेमी एरिड थ्रोनी वेजिटेशन। अब इसका मतलब क्या हुआ, देखो ध्यान से देखना, ये जो सेमी एरिड थ्रोनी वेजिटेशन है ना, इसका मतलब ये होता है कि यहां पे जो भी टाइप के प्लांट्स उगेंगे, ट्रीज उगेंगे, वो क्या होंगे, कांटेदार होंगे, थ्रोनी होंगे। तो ऑब्वियसली बोर का ले लो, बोर देखा है आपने, बोर का पेड़, उसमें कांटे होते हैं। बबूल का पेड़ सब जानते हैं कांटे होते हैं, यानी कि ऐसे पेड़ जिसमें थ्रोन्स आते हैं, क्योंकि ये सेमी एरिड रीजन में उगता है। और ये हमने पढ़ा भी है, शायद आपने सातवीं में पढ़ा होगा, आठवीं में पढ़ा होगा, जब ज्योग्राफी का वेजिटेशन का पार्ट आपने पढ़ा होगा तो आपको याद होगा। इसके लिए देखो ज्योग्राफी बहुत इंपॉर्टेंट चीजें पढ़ना, कि आपको पता चलना चाहिए कि सेमी एरिड क्या होता है, फ्लोरा फोना क्या होता है, ये सब चीज आपको जानकारी होना चाहिए। समझ में आ रहा है दोस्तों ये जो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं। तो हम वही बात करें तो टीचर ने बोला कि यस, आपने नजमा को बोला कि यार आपने बहुत अच्छा ऑब्जर्व किया, ऐसा क्यों था वहां पे, क्यों थ्रोनी वाले पेड़ थे, क्योंकि वो सेमी एरिड थ्रोनी वेजिटेशन से बिलोंग करता है, ऐसा उन्होंने बोला। और यहाँ पे जो सराउंडिंग होता है, रेनफॉल जो होता है वो अलग होता है, ठीक है ना, टाइप्स ऑफ रेनफॉल जो होता है अलग होता है। फिर उन्होंने देखा कि हम देख सकते हैं अंजान, ठीक है ना, अंजान यानी कि आयरन वुड बोलते हैं उसको, I don't know, even I don't know क्या होता है आयरन वुड, ठीक है। तो एक पेड़ का नाम है आयरन वुड। फिर बनियान ट्री आपको पता ही है, ठीक है ना, बनियान ट्री, बरगद का पेड़, तो बनियान ट्री हो गया, पीपल ट्री हो गया। तो यहाँ पे बहुत ज्यादा है, मतलब जो जगह पे वो पहुंचे थे, यानी कि लंच करने के बाद जब वो लोग निकले थे, जो हड़पसर के बाद सिंहगढ़ से जब वो निकले थे, तो वहां पे उन्होंने जब नजमा ने नोटिस किया कि यार हम जब निकले थे नरक दूर से, तो वहां पे तो थ्रोनी थे। क्यों थ्रोनी थे? क्योंकि वहां पे ये टाइप का वेजिटेशन था। लेकिन यहां पे आप देखोगे तो यहां पे क्या है, बहुत ही अलग पेड़ है, बड़े बड़े पेड़ है, जैसे बनियान ट्री हो गया, ये सब टाइप के जो पेड़ है वो हमें देखने मिल रहे हैं, पीपल के पेड़ देखने मिल रहे हैं, यानी कि इसके लिए हम बोल सकते हैं यहाँ पे अलग है, ठीक है। फिर जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़े तो ये जो सिन्हागढ़, जो ये सिन्हागढ़ है, इसकी फुट हिल्स यानी कि एक तरीके से पहाड़ों के नीचे तक हम लोग पहुंच गए। पहाड़ चढ़ना है तो पहाड़ों के नीचे तक यहाँ पे हम लोग पहुंच गए। और उन्होंने बोला टीचर ने कि ऑल राइट, हम अब क्या कहे, कहां पहुंच गए, सिन्हागढ़ के फुट हिल्स में पहुंच गए, यानी कि पहाड़ों के नीचे पहुंच चुके हैं, ऐसा टीचर्स ने मेंशन किया। अब हमें ये पहाड़ को क्लाइंब करना है, यानी चढ़ना है। अब हमारी जो बस आएगी वो प्लेन में नहीं चलेगी, अब थोड़ी सी चढ़ान में चढ़ेगी, तो आप लोग उसके लिए रेडी रहो, फन लविंग के लिए, आप वो सब चीज के लिए लो, ठीक है ना। और आप लोग जो है क्या करो साथ में, यहाँ पे अपना आईडी कार्ड, नोटबुक, पेन, बायनाकुलर, कैमरा, ये सब चीज जो है अपने साथ में जो है वो लेके चलो, ठीक है ना। अब यहां पे उन्होंने क्लाइंबिंग जो बोला वो बस के साथ नहीं बोला, ऐसा यहां पे मेंशन किया हुआ है। तो वो लोग जब उतर के पहाड़ पे चढ़ेंगे तो उन्होंने, टीचर ने बोला कि आप लोग का जो भी कीमती सामान है, जैसे कि जो भी होगा वो सब ले लो, और जो आपके काम का सामान है जैसे आईडी कार्ड जरूरी है, बाइनाकुलर्स देखने के लिए, नोटबुक लिखने के लिए, तो ये सब जो चीजें जो है वो आप साथ में ले लो, फिर हम लोग चढ़ाई करेंगे, पहाड़ के ऊपर जाएंगे, ऐसा उन्होंने बोला, ठीक है ना। ये सब चीज होने के बाद जैसे ही वो लोग ने सिन्हागढ़ जो था उसके ऊपर, पहाड़ के ऊपर चढ़ना शुरू किया, तो यहां पे बहुत ही मजेदार चीज हुआ, ठीक है ना। हम लोग यहां पे डिस्कस करेंगे, ठीक है, ध्यान से देखते रहो आप लोग, ठीक है ना। तो यहां पे सबसे पहली बात तो उन्होंने मेंशन किया यहां पे कि जब वो लोग पहाड़ पे चढ़ना शुरू किए तो पहली बात तो बहुत गर्मी थी, क्योंकि सनी डे था। सनी मतलब क्या होता है, बहुत ज्यादा धूप निकला हुआ, ठीक है ना। और, और यहाँ पे थोड़ा सा मैं बीच में ब्रेक लूंगा दोस्तों आप लोगों को ये बताने के लिए कि देखो ये चैप्टर मुझे लग रहा है शायद आप लोग बोर भी हो जाओगे, लेकिन मैं आपको एक वादा करता हूँ कि यार हम जितना हो सके मेहनत कर रहे हैं आपके लिए, मेहनत कर रहे हैं, एफर्ट्स डाल रहे हैं कि यार देखो ये ये चैप्टर तो कोई पढ़ाता भी नहीं, ऐसे ही छोड़ देता है, आपको मिलेगा भी नहीं दूसरी जगह ये। लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको इनका जो कॉन्वर्सेशन है वो पढ़ा सकूं, ताकि आप लोग जब खुद से पढ़ोगे तो बोर हो जाते हैं, लेकिन मैं खुद से यहाँ पे अपना अपने लैंग्वेज में अपने तरीके से बोल बोल के बता रहा तो शायद आपको पसंद आ रहा होगा। तो प्लीज दोस्तों अगर पसंद आ रहा होगा तो लाइक करते जाना इसी बात पे, और अपना जो भी सजेशन है ना वो मुझे कमेंट करना। देखो पहली बार मैं वीडियो के बीच में ही आपको पूछ रहा हूँ ये सब चीज, क्योंकि क्या होता है ना कि कभी कभी हमें लगता है कि हम जो मेहनत कर रहे हैं वो आप तक सही पहुंच रही है कि नहीं, आप लोग सही से चाह रहे हो कि नहीं। तो प्लीज मुझे आप लोग का राय और सजेशन जरूर से बता देना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो जैसे टीचर ने बोला कि ये सब आप ले लो, जैसे उन्होंने चढ़ना शुरू किया पहाड़ के ऊपर तो उन्होंने क्या देखा कि यार बहुत गर्मी है, बहुत ज्यादा पसीना निकल रहा है, सनी डे है, ऐसा उन्होंने देखा। एंड उसके बाद धीरे धीरे ड्रिजलिंग होना शुरू हो गया, यानी कि बारिश, हल्की हल्की बरसात जो है वो शुरू हो। तो सोचो यार, इमेजिन करो हम पहाड़ पे चढ़ रहे हैं और धीरे धीरे बरसात आने लगे तो क्या मजा आ जाता है यार, एकदम आनंद आ जाता है देख के। क्योंकि यार हम भी कभी कभी, मतलब मैं भी अपने लाइफ में ट्रैकिंग करने गया हूँ, पहाड़ों पे चढ़ने गया हूँ, तो यार जब बारिश आती है ना हल्की हल्की, बहुत ही मजा आता है पहाड़ों पे चढ़ने के लिए, ठीक है। तो ये सब चीज होने लगा। तो स्टूडेंट्स ने कुछ चीजें जो भी उन्होंने खाने के लिए लाया था, पैकेट्स चिप्स के या फिर जो भी थे, वो उन्होंने एंजॉय किया, छाछ पिया, ठीक है ना, बटर मिल्क वगैरह खाया, शिंगदाने वगैरह खाए और एंजॉय किया। चलते चलते फोटो क्लाप्स क्लिक किए और उन्होंने बहुत सारी चीजें देखी, आसपास पेड़ पौधे कैसे हैं देखे, बर्ड्स कैसे हैं वो देखे, फिजिकली कैसा दिख रहा है, फीचर जो है वो सब देखे। वो किला जो है फोर्ट, पता है ना, सिंहगढ़ फोर्ट, नाम तो सुना ही होगा, ठीक है ना। तो ये जो चीज है वो देखी, गोंडवाना फोर्ट, गोंडवाना नहीं क्या बोलते हैं इसको, गोंधाना, ठीक है ना, माफ करना, गोंधाना फोर्ट, ठीक है ना। तो वो वहां पे बना था, ठीक है ना। एक, एक स्टोरी है उसके पीछे शिवाजी महाराज एंड तानाजी मालुसरे की, शायद आपने देखा होगा, मूवी भी बनी है इसके ऊपर, सिन्हागढ़ से बिलोंग करता था, ये याद रखना, ठीक है। थोड़ा सा हिस्ट्री में लेके जा रहा हूँ आपको, लेकिन अलग चीज है, ठीक है। तो वो सब चीज हो गया। फिर टीचर ने यहाँ पे बोला कि आप अभी सब सब लोग एंजॉय कर रहे थे, कोई खा रहा था, कोई घूम रहा था, कोई फोटो क्लिक कर रहा था, कोई बर्ड्स को देख रहा था, कोई आनंद ले रहा था कि मजा आ रहा है अभी। तो ये सब चीज जब करते फिर टीचर ने आवाज लगाई कि सब लोग क्या करो, अभी एक साथ इकट्ठा एक ही जगह पे हो जाओ, एक साथ गैदर हो जाओ। तो टीचर ने बोला कि अब हम यहाँ पे कहाँ पे आ गए हैं, यहाँ पे सिन्हागढ़ का जो फोर्ट है, जो सिन्हागढ़ का किला है, किला आपको पता है ना, राजा महाराज जो बनाते थे, और सिन्हागढ़ किसका फोर्ट था, शिवाजी महाराज का फोर्ट था, ऑब्वियसली आप सभी जानते हो, हिस्ट्री में पढ़ा होगा आपने। तो यहाँ पे आ गए। अब आप क्या करो, इसके बारे में जो भी इंफॉर्मेशन है वो कलेक्ट करो, ठीक है ना, यहां पे उन्होंने बोला, ठीक है। और पूछा भी कि आप लोग बताओ मुझे कि आप लोग अभी इंफॉर्मेशन कैसे कलेक्ट करोगे। तो यहां पे नेहा ने बोला कि मैम हमने देखा कि यहां पे जैसे आए ना वहां पे एक बोर्ड लगा हुआ है और बोर्ड के ऊपर बहुत सारी इंफॉर्मेशन लिखा हुआ है, तो वो हम लोग इंफॉर्मेशन वहां से कलेक्ट करेंगे, ऐसा उन्होंने बोला, ठीक है ना। तो देखो आप कहीं पे भी जाते हो, ये आप लोग के लिए बोल रहा हूं कि कहीं पे भी आप जाते हो ना तो वहां पे एक बोर्ड लगा रहता है। आप कहीं पे भी जाओ जहां पे वो थोड़ा फेमस रहा होगा वो एरिया या फिर कोई टूरिस्ट प्लेस होगा, तो वहां पे ना एक बोर्ड जरूर लिखा होता है और बोर्ड के ऊपर लिखा होता है कि ये फोर्ट या फिर ये जो भी जगह है वो किस बारे में। तो ऐसा चीज सब चीजें जो है वहां पे हुआ। तो टीचर ने बोला यस नेहा आप राइट हो, करेक्ट हो, बोर्ड पे लिखा हुआ है और भी ऐसे बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी, तो आप गैदर करो और उसको ढूंढो, ऐसा उन्होंने बोला, ठीक है ना। एंड उन्होंने पूछा कि कौन बताएगा मुझे डिफरेंस, जो ये जो फीचर्स यहाँ पे दिख रहे हैं, रिलीफ फीचर्स जो दिख रहे हैं वो कौन बताएगा, आप में से डिफरेंस कौन बताएगा। तो कासिम जो है वो कहता है, एक दूसरा स्टूडेंट है कासिम, वो क्या कहता है कि मैम यहां पे हमने देखा ना कि यहां पे जो प्लेन्स है, प्लेन मतलब जो ढलाने हैं, वो जो प्लेन है वो क्या है, अलग अलग टाइप के हैं यहाँ पे, और यहाँ पे जो पहाड़ी है वो सब मिक्स है, रगड़ है, यानी कि एक तरीके से हम लोग बोल सकते हैं इनका जो टोपोग्राफी लेवल है, यानी कि एक तरीके से जो अरेंजमेंट है वो थोड़ा सा क्या है, यहाँ पे मिक्स टाइप का है, अलग-अलग टाइप का है। और ये जो है एक बहुत ही बड़ा पहाड़ है, क्योंकि आप सिंहगढ़ अगर देखोगे मैप में भी आप देखोगे अगर, तो बहुत बड़ा आपको कनेक्टेड ज्वाइंटेड पहाड़ आपको नजर आता है। ये चीज उन्होंने बताने की कोशिश किया था। और हम काफी ज्यादा हाइट पे, एक हायर एल्टीट्यूड पे खड़े, काफी हाइट पे खड़े, ऐसा उन्होंने कहा। एंड हम इतने हाइट पे खड़े हैं कि हम जो है क्लाउड को भी लाइक बोल सकते हैं ना, एक्सपीरियंस कर सकते हैं। होता है ना, जैसे जैसे मैं एक पहाड़ पे गया था, ठीक है ना, उत्तराखंड में, मैं कभी बताऊंगा फ्यूचर में, लेकिन उत्तराखंड पे जब गया था तो इतने हाइट पे थे हम लोग कि ऐसा लग रहा था कि बादल जो है ना वो यहीं घूम रहे हैं और मैं हाथ से उसको छू सकता हूँ यार, इतने हाइट पे थे, सोचो। तो जो फॉग वाले जो क्लाउड्स होते हैं, जो नीचे वाले क्लाउड्स होते हैं ना, उसको हम लोग महसूस भी कर सकते हैं, ऐसे ज्यादा हाइट पे वो पहाड़े होती हैं। तो आप सोच सकते हो, इमेजिनेशन आपका जो आना चाहिए दोस्तों, मजा आ जाएगा, ऐसा सोचो, ठीक है ना। जब फ्यूचर में कभी ऐसा जाना हुआ, ठीक है, तो आप जा सकते हो, ठीक है। फिर टीचर ने बोला yes Kasim, you are very good, you are right, ऐसा उन्होंने बोला, मेंशन किया। और आपने देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे फिजिकल फीचर्स है, जैसे कि रॉक पिनिकल्स है, यानी पहाड़ के छोटे छोटे टुकड़े हैं, चट्टानों के टुकड़े हैं, यहाँ पे ढलान है, वैलीज बोलते हैं ना, छोटे छोटे टुकड़े पहाड़ के, वैलीज जिसको बोलते हैं, हिल्स है, फिर अलग अलग रॉक्स के लेयर्स है, लेयर्स होते हैं ना टुकड़े, ऐसा लेयर्स जैसे अलग अलग तरीके से शेप लिए रहते हैं, आपने देखा होगा पहाड़ों में अलग अलग शेप के रहते हैं, सब चिपके हुए रहते हैं, तो ऐसा उन्होंने बोला। और ये सब चीज जो अलग अलग शेप जो आ रहे हैं वो कैसे होते हैं, क्यों होते हैं, because of the volcanic eruption, ऐसा उन्होंने बोला टीचर ने, ठीक है ना, कि ये सब जो चीजें हुआ है वो पहाड़ों का निर्माण कैसे हुआ, ये सब कैसे हुआ, वॉल्केनिक इरप्शन, ज्वालामुखी फटता था, ऐसे होता है ना, शेप्स कैसे आते हैं। तो बहुत पहले जब हमारा, जब हमारे ह्यूमन पॉपुलेशन नहीं हुआ करते थे हमारी पृथ्वी के ऊपर, तो ऐसे ही सब वॉल्केनिक इरप्शंस हो गया, टेक्टोनिक प्लेट्स का मूव होना, एक जमीन दूसरे जमीन से टकरा के पहाड़ क्रिएट होना, ये हमारा जो इतना बड़ा हिमालय पर्वत है इंडिया के जो वेस्ट के नॉर्थ वेस्ट में है, वो कहाँ से उगा, नॉर्थ ईस्ट में, माफ करना, तो ये कहाँ से आया, जब हमारा भारत जो था यानी इंडिया जो था, था जब वो एशिया में जाके मिला बहुत सालों, करोड़ों साल पहले, तो टकराया तो इतना बड़ा पहाड़ हो गया। तो ये इसके लिए अलग से स्टोरी कभी और सुनाऊंगा, लेकिन ये सब चीज आप सोचो। तो टीचर वही बता रही थी कि यार हाँ, ये सब जो चीजें हैं ना वो इस प्रकार हुई थी, वॉल्केनिक इरप्शन वगैरह इस प्रकार ये सब चीज हुआ था। और जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे और जैसे जैसे चढ़ाई चढ़ान करोगे, यानी कि ऊपर की तरफ जब जाओगे, तो आपको और भी बहुत सारी ऐसी इंफॉर्मेशन जो है मिलेगी, ठीक है। अब आप लोग मुझे बताओ, ऐसा टीचर ने पूछा बच्चों को कि आप मुझे अभी बताओ कि ये यहाँ पे एग्रीकल्चरल पैटर्न कैसा है, यानी कि किस प्रकार की खेती होती है, आपको क्या लगता है, देखने में कैसा लगता है। तो यहाँ पे जो राहुल था, जो पहली बार जो आया था ना राहुल स्टूडेंट, तो राहुल जो बोला यहाँ पे कि मैम ये जो टाइप के जो पहाड़ है ना, जो रॉक है ना, वो बेसाल्ट रॉक है। आपने सुना होगा इसका नाम, अगर आपने ज्योग्राफी इसके पहले ठीक से पढ़ा होगा एट नाइन टेंथ में, तो आपको पता होगा बसाल्ट, ठीक है ना। तो बसाल्ट एक टाइप का पैटर्न है जो रॉक में फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पे उन्होंने बोला कि बसाल्ट है जो कि एक इग्निशियस टाइप का रॉक होता है। आपको पता है दो तीन टाइप के रॉक होते हैं, इग्निशियस रॉक, सेडिमेंटरी रॉक, ठीक है ना। तो वैसे ये जो टाइप का रॉक है बसाल्ट रॉक, ये कौन सा टाइप है, इग्निशियस, यानी कि इससे एक नया इंफॉर्मेशन मिला। क्या इंफॉर्मेशन मिला कि सिन्हागढ़ जो फोर्ट है वहां पे जो चट्टाने हैं, जो पहाड़े हैं, वो कौन से रॉक से बने, बसाल्ट इग्निशियस रॉक से बने। इंफॉर्मेशन मिला कि नहीं? देखो जो स्टोरी बता रहा हूं ना वो सिर्फ आनंद लेने के लिए ना पढ़ो ना सुनो, आपको कुछ इंफॉर्मेशन जो मिल रही है, जो मैं चीजें बोल रहा हूं, कुछ कुछ चीजें लिखा भी दे रहा हूं, तो वो चीज आप माइंड में रखो, नोट डाउन भी करते जाओ अगर आपको चाहिए, ठीक है। ये आप लोग को बोल रहा हूं मैं, ठीक है, तो आपको याद रहेगा। जैसे आपको एक नया चीज सीखने मिला कि basalt rock, igneous rock Sinhagad के आसपास है।
ठीक है। तो ऐसा राहुल ने जवाब दिया और ये सब चीज हमने सिक्स स्टैंडर्ड में पढ़ा, ऐसा राहुल ने टीचर को बोला। तो टीचर ने क्या रिप्लाई दिया, यस करेक्ट। और ये क्यों है, इट इज बिकॉज, ऐसा उन्होंने बोला कि ये क्यों है, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही अच्छा रेनफॉल होता है, यानी कि ये पहाड़ी इलाका है, यहाँ पे बारिश बहुत ही अच्छे से होती है। साल में जब भी रेनी सीजन आता है तो यहाँ पे बहुत अच्छे से बरसात जो है वो होती है यहाँ पे, और इसीलिए यहाँ पे बहुत सारी चीजें देखने मिलती है, ठीक है। और एक और चीज यहाँ पे उन्होंने बोला, एक राहुल के बाद एक जो स्टूडेंट थी उन्होंने एक चीज बोला यहाँ पे कि हमने यहाँ पे देखा कि बहुत सारे दाल है, जहां पे हम रहते थे वहां पे दाल वगैरह देखे थे, लेकिन यहाँ पे हमने देखा कि यहाँ पे क्या हो रहा है, बहुत सारे शुगर केन है और पैडी फील्ड है। पैडी फील्ड मतलब चावल की खेती, शुगर केन भी और चावल की खेती है। तो ऐसा मैम ने बोला कि जैसे मैंने आपको बोला कि यार यहाँ पे क्या होता है, बारिश बहुत ज्यादा होती है, तो जहां पे बारिश ज्यादा होती है वहां पे शुगर केन खेती और पैडी यानी कि चावल वगैरह की खेती जो है वो ज्यादा होती है। तो ऐसा टीचर ने जवाब दिया। किसको जवाब दिया यहाँ पे, मैरी जो थी उसको रिप्लाई दिया, उसको जवाब दिया ताकि हर बच्चे को पता चल पाए। क्लियर है। अब यहाँ पे उन्होंने बोला कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक फोर्ट जैसा स्ट्रक्चर है, ठीक है ना, पहाड़ जैसा यानी किले जैसा एक स्ट्रक्चर है। तो कौन मुझे बताएगा डिफरेंस दोनों के बीच में? तो एक वाहिदा करके एक लड़की थी, वाहिदा नाम की, उन्होंने क्या बोला यहाँ पे कि मैडम ये हमने जो देखा है ना, हम लोग ने कंपेयर किया जो नालदुर्ग फोर्ट था, जहां से हम लोग आए हैं नालदुर्ग फोर्ट, और जहां पे अभी पहुंचे हम लोग सिंहगढ़ फोर्ट, ठीक है ना, इसके बीच में जो डिफरेंस है वो उन्होंने बताया। तो डिफरेंस ये है दोस्तों कि यहाँ पे जो नालदुर्ग फोर्ट जो था वो एक प्लेन जगह पे बसा हुआ है, यानी पहाड़ के ऊपर नहीं है, लेकिन ये जो सिंहगढ़ फोर्ट पे जो अभी हम लोग आए हैं वो एक पहाड़ के ऊपर बसा हुआ है। तो ये एक कॉमन सा डिफरेंस है। ऐसा किसने कहा? ऐसा वो जो वाहिदा नाम की लड़की थी वैसा टीचर ने बताया। समझ में आया? टीचर को उसने बताया। क्या क्लियर हुआ इससे हम लोग को? क्या क्लियर हुआ कि यार जो नालदुर्ग में फोर्ट था वो एक प्लेन के ऊपर है, यानी कि जो ढलान नहीं है, चढ़ान नहीं है, एकदम प्लेन जमीन है उसके ऊपर है, और ये जो है पहाड़ों के ऊपर के ऊपर है। ये सब चीज हमने यहाँ पे सीखा, यहाँ पे सीखा है। और वहां पे हम लोग को कोई भी पहाड़ चढ़ने की जरूरत नहीं थी। अगर किले पे जाना है तो पहाड़ चढ़ने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे हमें पहाड़ चढ़ना पड़ा था, बहुत डिफिकल्टी हो गया था, ऐसा उन्होंने बोला। तो टीचर ने बोला yes you are right, very good, ऐसा उन्होंने बोला। और यहाँ पे जो है हम लोग टॉप पे आ चुके हैं, ऐसा टीचर ने बोला कि हम लोग जो है टॉप पे आ चुके हैं अभी, ऐसा। और ये जो है एक हिल फोर्ट है, यानी पहाड़ के ऊपर वाला फोर्ट है, क्योंकि पुराने जमाने में होता ये था दोस्तों, आपको बता दूं कि राजा महाराजा जो होते थे, खासकर शिवाजी महाराज की अगर मैं बात करूं, तो ये जो थे ना, अपने आप को सेफ रखना और अपनी पूरी प्रजा को सेफ रखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी होता था। और सबसे बेस्ट जगह क्या होता था? किला। किला जो होता था वो सबसे बेस्ट जगह होता था। और ये पहाड़ों के ऊपर क्यों बनाया था? ज्यादा से ज्यादा आपने देखा होगा जितने भी किले होते थे ना, जितने भी फोर्ट होते थे, ये पहाड़ों के ऊपर क्यों बनाए जाते थे? क्योंकि जब भी उनके ऊपर अटैक हो तो यार आधी सेना जो होगी वो बेचारी पहाड़ के ऊपर चढ़ ही नहीं पाएगी, ठीक है ना, बहुत कम लोग होंगे जो पहाड़ के ऊपर चढ़ पाते हैं। तो इसीलिए वो किले के ऊपर बनाते थे ताकि उनको टाइम भी मिल जाए अपनी रक्षा करने का और यहाँ पे एस्केप होने का चांसेस भी ज्यादा होते हैं। तो ये सब चीज के वजह से जो पुराने राजा महाराजा होते थे सेफ्टी पर्पज के लिए पहाड़ों के ऊपर किला अपना बनाते थे और उसी में रहते थे। करेक्ट है, समझ में आ रहा है?
ओके, तो ये सब चीज हुआ। फिर बहुत सारी चीजें उन्होंने बोला है कि यहाँ जो, जो अभी मैंने चीज बोला सिक्योरिटी पर्पस के लिए ये सब चीज हुआ। तो नालदुर्ग जो है, जैसा उन्होंने मेंशन किया कि नालदुर्ग जो फोर्ट था वो एक लैंड के ऊपर है, जमीन के ऊपर है, प्लेन जमीन के ऊपर है। और यहाँ पे सच जितने भी फोर्ट्स है यहाँ पे सब पहाड़ों के ऊपर है और ये बहुत हेरिटेज है, यानी कि पुराने जमाने से बिलोंग करते हैं, इनके पीछे बहुत सारी स्टोरीज है, हेरिटेज साइट्स है, ऐसा उन्होंने बोला, ठीक है। और यहाँ पे उन्होंने बोला कि कोने में आओ, उन्होंने बताया टीचर ने कि आओ यहाँ पे आ जाओ, देखो, कम एंड लुक डाउन। यहाँ पे उन्होंने बोला कि आप देखो, नीचे देखो कि क्या नजारा आपको दिख रहा है, कि एक पानी जो है बहता हुआ आपको नजर आएगा, और यह है खड़क वासला, ठीक है। यहाँ पे लिख देता हूं पहले मैं क्या है वो, थोड़ा सा मिटा दूं, खड़क वासला, ठीक है। तो ऐसा टीचर ने बोला कि ये जो है ये किसका है, रिजर्वायर है, यानी कि एक तरीके से खड़क वासला जो है इसका क्या है, रिजर्वायर है, यानी कि ये एक डैम है। जैसे हमने आपको एक डैम बताया था अभी उजनी, उजनू डैम, जो कि भीमा नदी के किनारे था, कहां पे, जब हम लोग सिनागढ़ के पहले पहुंचने वाले थे। लेकिन यहां पे ये जो डैम है, जब वो लोग पहाड़ के ऊपर से, फोर्ट के ऊपर से जब नीचे देख रहे थे, जब टीचर ने बोला कि आप लोग जो है वो नीचे देखो, तो उन्होंने देखा कि ऐसे पानी जो है वो झरने के माफिक जो है नीचे बह रहा है और पूरा का पूरा पानी नीचे। तो वो किसका था, ये था खड़क वासला डैम का पानी था, क्लियर है। तो ऐसा उन्होंने देखा और ये देख के बच्चों जितने भी थे उनके मन में बहुत ही मजा आ गया। मतलब देख के होता है ना कि कभी-कभी हम लोग कुछ वाटर को देख के, इतनी ऊंचाई से पानी को देख के बहुत खुश हो जाते हैं, तो ये सब चीज देख के उन्होंने बहुत ही अच्छा लगा और उनका जो आंखें था एकदम मेस्मराइज हो गया, ठीक है ना, बहुत ही अच्छा खुश हो गया, ठीक है ना। अब टीचर ने बोला कि नाउ विल गो, कहां पे जाएंगे हम लोग, कल्याण दरवाजा गेट की तरफ जाएंगे। कहां पे जाएंगे, कल्याण दरवाजा गेट। कहां पे जाएंगे, कल्याण दरवाजा गेट पे जाएंगे, ऐसा टीचर ने बोला। और सब लोग आ जाओ, ऐसा उन्होंने बोला, सब लोग आ जाए यहाँ पे और जमा हो जाए। और ये जो चीज है यहाँ पे एक स्ट्रक्चर को देखो, मतलब एक चीज के ऊपर उन्होंने दिखाया और इसको बोला कि ये क्या है, ये एक देव टेक है, ठीक है ना, जिसको हम लोग बोलते हैं सैक्रेड टैंक, देव टेक इसको हम लोग बोलते हैं सैक्रेड टैंक, यानी पवित्र टंकी बोल सकते हो, जहां पे पानी जमा करके रखा गया है, पवित्र माना जाता है, सैक्रेड माना जाता है, ठीक है ना। तो ऐसा टीचर ने उन्होंने को दिखाया। और ये जो पानी आता है ये कहां से आता है, नेचुरल स्प्रिंग से आता है, यानी झरने से आता है, बहुत ही शुद्ध पानी। ऐसे पानी आप पी भी सकते हो। इवन मैं भी जब पहाड़ों के ऊपर कभी गया हूं तो वहां से जब झरने वाला पानी बहता है तो आप सीधा उसको पानी पी सकते हो, क्योंकि उसमें कुछ भी कंटामिनेशन नहीं होता है। वो पानी कहां से आता है, पहाड़ों में से, जो बादलों में से जो पानी रिस रिस के आता है, बह बह के आता है ना, वो वाला पानी रहता है, सेफ रहता है, कुछ भी गंदगी नहीं रहती है, ठीक है। बस देखना होगा कि उसमें कुछ पार्टिकल्स ना पड़े हो, उसको क्लीन कर लो, फिर पी सकते हो, इतना शुद्ध पानी होता है, ठीक है ना। और आज भी ऐसा बहुत सारे पानी जो होते हैं यहाँ पे प्रेजेंट है, ऐसा टीचर ने बोला यहाँ पे, ठीक है। तो जो स्टूडेंट्स थे यहाँ पे, जितने भी स्टूडेंट्स थे तो सरप्राइज हो गए, वाह करके ऐसा सरप्राइज हो गए, ठीक है ना। एंड उन्होंने बोला ओ माय गॉड, यहाँ पे कितना अच्छा चीज है और ये बहुत ही अच्छे से चीज है और ये पुराने कितनी सदी से, यानी कि लाइक कितने सालों से ये सब चीज होगा, ठीक है ना, ऐसा उन्होंने बोला, ठीक है।
एंड uh, उन्होंने एक स्टॉल, टीचर ने बाद में सब स्टूडेंट्स को एक स्टॉल पे लेके गया, वहां पे उन्होंने uh, पिठला भाकरी, ठीक है, even I don't know what is this, शायद आप लोग में से किसी लोग को पता होगा कि क्या ये, उनको मतलब समझ लो एक नाश्ता टाइप करवाया उन्होंने एंड अलग अलग तरीके से उन्होंने नाश्ता किया एंड धीरे धीरे करके वो नीचे आए, यानी पहाड़ से उतर के सिंहगढ़ जो फोर्ट था वहां से वो नाश्ता कर करके अच्छे से खा पी के आराम करके वो नीचे नीचे आए और उसके बाद कहाँ पे आ गए, बस में आ गए, बस में आके बैठ गए, क्योंकि उनको कहाँ जाना था, मेन उनका डेस्टिनेशन किधर है दोस्तों, अलीबाग रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में। तो अभी तो वो लोग ने बीच का रास्ता मतलब देखा, यानी उनका जर्नी आधा ही हुआ है, जो कि उन्होंने बहुत सारी चीजें ये सिंहगढ़ फोर्ट में सीख ली। अब उसके बाद जो होएगा, उन्होंने चाय नाश्ता करने के बाद शाम को इवनिंग में चाय नाश्ता करने के बाद वो लोग को अपने अपने रूम्स में जो है वो यहाँ पे भेज दिया गया। टीचर ने बोला कि हम क्या करेंगे अभी अगले दिन क्या करेंगे, जो पुणे के बहुत सारे साइट है उसको विजिट करेंगे, जैसे कि पुणे में शनिवार वाड़ा है, बहुत सारे फेमस मार्केट है, तुलसी बाग है, महात्मा फुले मार्केट है, ये सब चीज़ हम लोग क्या करेंगे उसमें विजिट करेंगे, ऐसा उन्होंने बोला था टीचर ने। और हम लोग वहां पे होलसेल मार्केट में जाएंगे, रिटेल मार्केट में जाएंगे और ये सभी चीज़ करेंगे, लेकिन आज नहीं करेंगे, वो हम लोग कल करेंगे। तो बच्चों को बोला टीचर ने, बेटा आप लोग जाओ अपने अपने कमरे में, उनके लिए जो भी कमरे अलॉट हुए रहेंगे अपने अपने कमरे में जाओ अच्छे से और सो जाओ जाके, ऐसा उन्होंने बोला, क्योंकि कल के लिए आपको रेडी रहना है, ऐसा टीचर ने बोला। तो यहाँ पे उन्होंने जो भी सिटी था उनका पहले तो डिनर किया एंड रिटर्न कर, डिनर करने के बाद जहां पे वो लोग रात में रुके थे वहां पे रुक गए और बच्चे जो है वो सो गए। और उसके बाद फिर से सुबह का कहानी शुरू हुआ। और ये जो सुबह का कहानी है, यानी कि जो हमारे लिए डे टू आ जाएगा, दूसरा दिन आ जाएगा। ये यहां पे पहला दिन खत्म हुआ, शुरू हुआ था यहां पे छह बजे से, और यहां पे अब पहला दिन खत्म हो गया, अब आएगा डे टू। लेकिन ये जो डे टू है ना, ये भी इसी प्रकार डे टू को आपको मिलेगा, यानी कि आपको ये मिलेगा अगले लेक्चर में। तो बस दोस्तों आज का लेक्चर यहीं पे मैं स्टॉप करूंगा और इसमें हम लोग कल जो होगा वो हम लोग डे टू हो जब आएगा हमारा, और हमारा भी जो लेक्चर नंबर टू आएगा उसमें हम डिस्कस करेंगे कि अगले दिन क्या हुआ था और वो लोग कहां कहां रुके, कहां कहां आगे गए और कौन सी जगह घूमे वो लोग और कौन सी जगह क्या क्या ऑब्जर्वेशन किया, ये सब चीज आपको डिटेल में बताऊंगा। लेकिन आज के लिए दोस्तों ये वीडियो यहीं पे मैं स्टॉप करता हूं। काफी बड़ा लेक्चर हो गया, काफी बड़ा वीडियो हो गया, लेकिन मैं पूरी कोशिश किया कि जितना हो सके मैं पूरा एनर्जी डाल सकूं। कंटिन्यूअसली मैंने बोला है इस वीडियो के अंदर, मेरा गला भी अभी दुख गया है, उम्मीद करता हूं कि आप लोग प्लीज समझ सकते हो ये सब चीज को। तो इसी के साथ आज का वीडियो मैं समाप्त करता हूं और जल्द मिलूंगा आपके सामने और एक वीडियो के साथ, जिसमें हम लोग लेक्चर नंबर टू में अगले दिन का डे टू का जो भी एक्टिविटीज रहेगा वो आपको एक्सप्लेन कर दूंगा और ये चैप्टर को खत्म कर दूंगा। ठीक है, तो बस आपको थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। तो बताना दोस्तों मुझे प्लीज कॉमेंट करके कि ये वीडियो आपको कैसा लगा है, प्लीज हमें कॉमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को, फटाफट से शेयर कर देना। एंड दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ में दोस्तों एक बेल आइकन होता है उसको भी प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग फ्यूचर में कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.